एंजल ऑफ डेथ, मौत के देवता या फिर मौत के दूत। जब मेरे फादर को होश आया तो वह क्या करते हैं, वह पैसे प्राप्त करने के लिए जज हैचर के ऊपर केस कर देते हैं। साथ ही साथ वह विडो के साथ बहसबाजी भी करते हैं कि आखिरकार क्यों वो मुझे स्कूल भेज रही है। मेरे फादर चाहते हैं कि मैं स्कूल ना जाऊँ। एक दिन की बात है, उन्होंने मुझे पकड़ा और तीन मील दूर एक पुराने से लकड़ी के बनाए हुए झोपड़ी में, जो कि बीचों बीच जंगल में थे, वह मुझे वहाँ लेके चले जाते हैं। और जब कभी भी वह वहाँ से जाते तो वह इस बात का ध्यान रखते कि मैं कहीं भाग ना जाऊँ, इसलिए वह हमेशा दरवाजे को बंद करके वहाँ से जाते थे। उन्होंने एक बंदूक भी चुरा ली थी। अब उसके बाद वह मछली पकड़ते, साथ ही साथ वह शिकार भी करते। कभी-कभी वह विस्की पीने के लिए मछलियों को और गेम खेलने के लिए भी मछलियों को बेच देते। मतलब विस्की पीना है तो मछली बेच रहे हैं और गेम खेल रहे हैं। साथ ही साथ जब वह पी करके आते तो वह मुझे बहुत ज़्यादा मारते थे। वही दूसरी ओर जब विडो को इस बारे में पता चला कि मैं कहाँ हूँ तो उन्होंने मुझे ढूँढने के लिए कुछ आदमियों को भेजा, लेकिन मेरे पिताजी ने उन्हें बंदूक के जोर पे उन्हें भगा दिया। इसी तरीके से दो महीने गुजर जाते हैं। मेरे कपड़े फटे चुटे और गंदे हो गए। अब मैं ज़्यादा देर तक खड़े भी नहीं रह सकता था, लेकिन मेरे पास कोई उपाय भी नहीं है कि मैं भागूं तो भागूं कैसे। एक बार की बात है, उन्होंने मुझे तीन दिनों तक बंद करके रख दिया था और मुझे बहुत ज़्यादा अकेलापन लग रहा था। मुझे इस बात की भी डर थी कि कहीं मेरे पिताजी डूब के मर तो नहीं गए, अब मैं यहाँ से कैसे भागूंगा। मैंने कुछ उपाय सोचा कि मैं वहाँ के खिड़की से भागने की कोशिश करूँ, लेकिन वह इतना ज़्यादा छोटा था कि वहाँ से कुत्ता भी नहीं भाग पाए। और वही दूसरी ओर अगर मैं चिमनी के बारे में बात करूँ तो वह भी बहुत ज़्यादा छोटा था, मैं वहाँ से भाग नहीं सकता था। वह दूसरी ओर वहाँ का जो दरवाज़ा था वह एक सॉलिड ओक स्लैब से बना हुआ था। मेरे फादर ने तो एक चाकू भी नहीं छोड़ा था इस बात से कि कहीं मैं भाग न जाऊँ। चलो अब मैं क्या ही कर सकता था, लेकिन मेरी किस्मत चमकती है, मुझे एक पुराना सा रस्टी वुड सॉ दिखाई देता है। मैंने उसे ग्रीस लगाया और उस पर काम करना शुरू कर दिया।
मैंने दीवार के पास एक लकड़ी का लट्ठा देखा जो कि उसके सबसे नीची सतह पे सटा हुआ था और उसके बाद से मैंने उस पर काम करना शुरू कर दिया। ज़्यादा समय हुआ ही नहीं था कि मैंने अपने पिताजी की बंदूक की आवाज़ जंगलों में सुनी, तो मैंने उसे छिपा दिया, अपने काम को छिपा दिया और उसे ब्लैंकेट से ढक दिया। और उन्होंने मुझसे कहा कि सब कुछ बुरा हो रहा है, जो ट्रायल था वो ही पोस्टपोन हो गया, क्योंकि जज हैचर को पता था कि उसे क्या करना है। साथ ही साथ उस विडो ने तो तुम्हारे कस्टडी के बारे में भी बोला कि वह तुम्हारी कस्टडी लेना चाहती है, वह तुम्हारी देखभाल करना चाहते हैं, जिससे मैं मुझे झटका लगा, क्योंकि मैं अपने फादर के साथ तो नहीं रहना चाहता था, साथ ही साथ मैं उस विडो के साथ भी नहीं रहना चाहता था। तो मेरे फादर ने इन सब बातों को बोलने के बाद उन्होंने सबको बुरा भला कहा। साथ ही साथ उन्होंने मुझे यह धमकी भी दी कि वह मुझे यहाँ से भी कम से कम छः सात मील दूर ले जाएंगे, जिसके बाद कोई भी मुझे ढूंढ ना पाए। अब इसके बाद क्या होता है कि मेरे फादर मुझे एक बोर्ड के पास भेजते हैं जहाँ से कुछ सामान लाना था। वहाँ पे क्या था, आटा था, मीट था, कुछ गन पाउडर थे, शॉर्ट थे, विस्की था, इसी जैसे बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे थी। तो मैंने उन सारी की सारी चीज़ों को मैं कैबिन में ले करके आता हूँ। जैसे ही मैं देख रहा था कि मैं खाना बना रहा हूँ, मैं क्या देखता हूँ कि मेरे फादर फिर से पीना शुरू कर देते हैं। मैंने इस बात की उम्मीद की, मैं यह सोच रहा था कि कब मेरे फादर सो जाए ताकि मैं भाग सकूं। हालांकि पीने के बाद वो ज़मीन पे गिर जाते हैं और वह कहारे लेने लगते हैं, इधर से उधर घूमते हैं मैट्रेस पे, लेकिन वह सोते नहीं हैं। लेकिन मेरे फादर की इन सारी चीज़ों को देखते देखते मुझे ही नींद आई। मुझे पता ही नहीं चला कि मैं कब सोया। लेकिन जब मैं जागता हूँ तो मैंने एक बहुत दर्द भरी चिल्लाने की आवाज़ सुनी। मेरे फादर चिल्ला रहे थे, इधर से उधर टहल रहे थे और साथ ही साथ वह सांप के बारे में बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि ये सारे के सारे सांप मेरे पैरों में रेंग रहे हैं, लेकिन मुझे तो कुछ देखा ही नहीं रहा था। मैंने एक ऐसे आदमी को कभी भी नहीं देखा था जिसकी आंखों में इतना ज़्यादा गुस्सा है। वह ज़ोर ज़ोर से सांस ले थे, सांस अंदर बाहर बहुत ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से। फिर वह रेंगते हुए आते हैं ब्लैंकेट से इधर से उधर और वह चिल्लाने भी लगते हैं। अब क्या होता है, इतनी ज़ोर से मेरे फादर चिल्ला रहे हैं कि मैं उनकी चिल्लाने की आवाज़ तक सुन पा रहा हूँ। फिर अचानक से वह अपने पैरों पर खड़े होते हैं और चाकू लेकर के मेरी तरफ़ आने लगते हैं। और वह चिल्लाते हैं, तुम, मैं तुम्हें जानता हूँ, तुम एंजल ऑफ़ डेथ हो, मैं तुम्हें मार दूँगा इससे पहले कि तुम मुझे मार दो। वह दूसरी ओर मैं चिल्लाता हूँ, पापा मैं हक हूँ आपका बेटा। लेकिन वह हंस रहे हैं। साथ ही साथ वह मुझे बुरा भला बोलते हुए मेरा पीछा करने लगते। एक बार तो उन्होंने मेरे कॉलर को भी पकड़ लिया। मुझे तो लगा कि मैं चला गया, लेकिन मैं किसी तरीके से उस जैकेट के कॉलर से अपने आप को छुड़ाता हूँ। फिर थोड़ी देर बाद मेरे फादर फ्लोर पे गिर जाते हैं और बोलते हैं कि मैं थोड़ी देर आराम करूँगा, उसके बाद मैं तुम्हें मार दूँगा। लेकिन वह सो जाते हैं। और वही दूसरी ओर मैंने उनकी तरफ़ एक गन पॉइंट कर दिया ताकि मैं अपने आप को बचा सकूँ अगर मेरे फादर मुझके, मेरे ऊपर अटैक करना चाहते हैं। लेकिन ऐसा नहीं होता और मुझे भी नींद आ जाती है।